चलिए दोस्तों, स्वागत है आप सभी का world affairs चैनल पर। स्टार्ट करते हैं अपने आज के करंट अफेयर डेली बेसिस पर। यहाँ पर आप पढ़ सकते हैं quick point, organization, special day, M C Q day, news of the day and P Y Qs. आप मेरा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करें aman sir wifistudy, थोड़ा आपको सिक्स ए एम पर ये वीडियो डेली अवेलेबल हो सके और रेगुलर पढ़ेंगे तभी ज़्यादा बेनिफिट होगा। आज के दिन की शुरुआत अट्ठारह मई इंटरनेशनल म्यूजियम डे आज के दिन ऑब्जर्व किया जाता है और इस दिन डेफिनेटली जो म्यूजियम का जो रोल है सोसाइटी में उसको ठीक है रेस किया जाता है, उसकी अवेयरनेस दी जाती है। इंटरनेशनल काउंसिल ऑफ म्यूजियम के द्वारा इंटरनेशनल म्यूजियम को नाइनटीन सेवेंटी सेवन में पहली बार ऑर्गेनाइज किया गया था और इसका जो सबसे पहला थीम अडोप्ट किया गया था वो नाइनटीन नाइंटी टू में अडोप्ट किया गया था। डेफिनेटली जो है बढ़ते सालों में जो कंट्रीज़ हैं वो ज़्यादा पार्टिसिपेट कर रही हैं। दो हज़ार दस में अट्ठानवे कंट्रीज़ ने पार्टिसिपेट किया और उसके बाद कंपैरिजन अगर दो हज़ार बारह का करें तो बहुत वन टू नाइन कंट्रीज़ ने पार्टिसिपेट किया। एज ऑन अगर अभी की बात करी जाए तो ऑलमोस्ट सभी कंट्रीज़ जो है पार्टिसिपेट करती हैं अलग अलग इवेंट्स के साथ। Even India is participating. देखिए पहला क्वेश्चन आप सभी के सामने, प्रधानमंत्री मोदी जी ने हाल फिलहाल में एक एक्सटेंसिव इंटरेक्शन रखा यूपी के सी एम के साथ और ये कहाँ पे हुआ तो लखनऊ में। <clears throat> देखिए अभी हाल फिलहाल में बुद्ध पूर्णिमा के समय में प्रधानमंत्री जी दो जगह पे विजिट किए। पहला इन्होंने विजिट किया नेपाल में और नेपाल में जो काउंटर पार्ट है शेष बहादुर जो हैं उनके साथ डिस्कशन हुआ टेक्नोलॉजी एडवांस को लेके और बुद्धिज़्म से संबंधित की कल्चर हेरिटेज सेटअप किया जाएगा लॉर्ड बुद्धा के बर्थ प्लेस पे। उसके बाद जो है जो डिस्कशन हुआ यूपी के चीफ मिनिस्टर योगी आदित्यनाथ और बाकी अदर मिनिस्टर्स के साथ कि किस तरीके से यूपी में क्या क्या हो रहा है और साथ के साथ जो कुशीनगर डिस्ट्रिक्ट है यूपी में जहाँ पे गौतम बुद्ध जी से संबंधित है वो लोकेशन, उससे भी संबंधित जो है कुछ डिस्कशन हुए हैं। एक टेम्पल है लॉर्ड बुद्धा आइडल का, है ना, तो वहाँ पे भी निर्वाणा अटेन किया गया था, तो उसका भी जो है क्वेश्चन आपको मिल सकता है कि विजिट कहाँ कहाँ पे किया गया था, तो ये क्वेश्चन आपको मिलेंगे। Let's see the next question. Recently कौन सी यूनियन मिनिस्टर है जिन्होंने जो है टू इंडिजिनसली बिल्ट जो है फ्रंटलाइन वॉरशिप इंडक्ट किए हैं इंडियन नेवी में? तो आंसर है इस क्वेश्चन का Rajnath Singh ji. Definitely defence minister ही इसे इंडक्ट करेंगे। तो दो इंडिजिनसली बिल्ट जो फ्रंटलाइन वॉरशिप हैं इंडियन नेवी में जो लाई गई हैं वो मेजगन जो डॉक है मुंबई में वहाँ पे इसे लॉन्च किया गया है। Project fifteen B class of ship जो है ये एक next generation stealth guided missile destroyer है जो कि मेजगन डॉक के द्वारा ही जो है कंस्ट्रक्ट किया जाता है। और अभी एक लेटेस्ट सूरत जो है फोर्थ प्रोजेक्ट है जो कि प्रोजेक्ट फिफ्टीन बी के अंडर है। इससे पहले कोलकाता क्लास जो है इसका प्रोजेक्ट था, तो अब सूरत है क्योंकि सूरत एक गुजरात की डेफिनेटली एक लोकेशन है जो कि एक कमर्शियल कैपिटल भी कह सकते हैं गुजरात की और सेकंड लार्जेस्ट कमर्शियल हब है वेस्टर्न इंडिया का अगर मुंबई के बाद अगर देखा जाए तो। सूरत एक रिच मैरीटाइम लोकेशन है, तो इसके ऐतिहासिक जो है पॉइंट्स भी बहुत सारे हैं जिसकी वजह से इसके नाम पे जो है इस थैलेट को रखा गया है। Let's see the next question.
रिसेंटली कौन से यूनियन मिनिस्टर हैं जिन्होंने रिव्यू किया है प्रिपरेशन ऑफ अमरनाथ यात्रा? अमरनाथ यात्रा होने वाली दो साल बाद हो रही है, दिल्ली में इसे रिव्यू किया गया अमित शाह जी के द्वारा। तो देखिए अमरनाथ यात्रा दो साल नहीं हुई, बीस बीस और बीस इक्कीस कारण रहा तीन सौ सत्तर का टूटना और कोविड नाइन्टीन, और अब ये तीस जून से स्टार्ट होगी और ग्यारह जून को ये जो है ओवर होगी। और इसके जितने भी डिवोटीज़ हैं वो लार्ज नंबर में डिवोटीज़ इस साल जाने वाले हैं, तो इसलिए इसका रिव्यू जो है होम मिनिस्टर जो है हमारे अमित शाह जी इनके द्वारा हाई लेवल मीटिंग के साथ जो है लिया गया, जिसमें जो जम्मू कश्मीर के लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा जी थे, उसके अलावा पुलिस चीफ दिलबाग सिंह जी थे, उसके अलावा अदर सीनियर ऑफिशियल अलग अलग डिपार्टमेंट से। सो सो that कि दिलबाग सिंह जी ने जो है अपना प्रेजेंटेशन दिया कि किस तरीके से सिक्योरिटीज़ पे ध्यान रखा जाएगा और बाकी ऑफिशियल्स ने अदर जो डिवोटीज़ के लिए जो फैसिलिटी है उस पर ध्यान दिया जाए। देखिए प्रेसिडेंट कोविंद जी ने अभी हाल फिलहाल में मीटिंग करी है कंट्री कौन सी कंट्री के प्राइम मिनिस्टर से, तो विजिट पे हैं जमाइका के प्राइम मिनिस्टर से विजिट किया है, मीट किया है। तो प्राइम मिनिस्टर के जो प्राइम मिनिस्टर हैं जमाइका के एंड्रयूज होलनेस हैं, जिनके साथ इनकी मीटिंग हुई है और कॉर्पोरेशन डिस्कशन हुआ है मेमोरेंडम का कि इन्वेस्टमेंट, सर्विसेज, स्पोर्ट्स, इन सब चीज़ों में जो है इन्वेस्टमेंट की जाए, रीजनल और मल्टीलेटरल जो जो है ईरा इन सभी में। तो हाल फिलहाल में इन्होंने विजिट इस लोकेशन पे भी गया था, किंगस्टोन जो है एक फेमस लोकेशन है जहाँ पे इनके द्वारा अंबेडकर एवेन्यू जो है इसे जो है इनोग्रेट किया गया। कंसीडर किया जा रहा है कि प्राइम मिनिस्टर ऑफ जमाइका जो है उन्होंने भी कंसीडर किया है कि जो अंबेडकर जी हैं उन्होंने बहुत सारे बदलाव लाए भारतवर्ष में और all over the world social economic empowerment के लिए सभी के लिए, तो उन्हीं को रिकॉग्नाइज़ किया गया है। और एक और जो है मेमोरेंडम साइन किया गया है Sushma Swaraj Institute of Foreign Services और Ministry of Foreign Affair and जो है इनके द्वारा ये मेमोरेंडम साइन किया गया था। Let's see the next question. Recently कौन सी कंट्री में कैनस फिल्म फेस्टिवल जो है होने वाला है? तो ये बहुत इंपॉर्टेंट इवेंट होने वाला है, वर्ल्ड का सबसे बड़ा इवेंट कह सकते हैं फिल्म जगत से संबंधित, फ्रांस में होगा। तो ये इवेंट सत्रह से अट्ठाईस के बीच में हो रहा है। Seventy fifth annual Cannes film है। इसमें वैसे अक्षय कुमार जी को भी जाना था लेकिन कोविड प्लस होने की वजह से वो अब नहीं जा पाएंगे। इसमें जितने भी फेमस स्टार्स हैं, बिगेस्ट स्टार जो हैं एंटरटेनमेंट इंडस्ट्री के, वो सभी इसमें जो है ऑलमोस्ट आने वाले हैं। इंडिया की तरफ से भी जो डेलीगेशन है वो एक इंपॉर्टेंट रहेगा, जिसमें अनुराग ठाकुर जी होंगे, पूजा है, दीपिका पादुकोण और बाकी अन्य फेमस जैसे music maestro A R Rahman, Grammy award winner Ricky Kej and many more, ये सब आने वाले हैं। तो सत्रह से स्टार्ट होगा, अट्ठाईस को ये ख़त्म होने वाला है और इसका स्ट्रीमिंग जो है हर जगह होने वाला है, सो that कि दुनिया भर में सभी लोग इसे देख सकें। देखिए बहुत इंपॉर्टेंट है, Ramgarh Vishdharia wild life sanctuary जो है इसको कौन सा reserve forest for wild cat category में डाला गया है? तो ये मतलब कौन सा है, फिफ्टी सेकेंड वन है और कहाँ पे है, राजस्थान में। तो union cabinet minister environment forest जो है भूपेंद्र यादव जी, इनके द्वारा कहा गया कि रामगढ़ विषधारिया रिजर्व जो टाइगर रिजर्व है राजस्थान का, ये नोटिफाई किया गया fifty second reserve forest for wild cat. तो ये इस कैटेगरी में आएगा जिसमें अभी तक रणथंभौर, सरिस्का और मुकुंदरा है राजस्थान से देखा जाए, ठीक है। तो ये फोर्थ वन होगा, है ना। तो ये एक तरीके से अचीवमेंट है, क्योंकि प्रिजर्वेशन जितना हम करेंगे इन सब का इतना बढ़िया रहेगा। तो ये एक तरीके से स्टेटमेंट दी गई है। रणथंभौर जैसे है, ये इसकी लोकेशन क्या है एग्जैक्ट, तो रणथंभौर इसमें जो है नॉर्थ ईस्ट में पड़ता है और मुकुंदरा हिल्स जो है इसमें साउथ की तरफ पड़ती है और बीच में ये पड़ता है, ठीक है। तो क्वेश्चन आपको इसमें मिल सकता है। देखिए बायोलॉजिकल ई जो है ये कंपनी जिसने रिड्यूस किया है कोविड नाइन्टीन वैक्सीन कोर जो कोरवैक्स है इसके प्राइस को कितना कर दिया आप, तो ये प्राइस जो है ढाई सौ हो चुका है। तो हैदराबाद बेस्ड ये वैक्सीन एंड फार्मास्यूटिकल फर्म है बायोलॉजिकल ई, जिसने अनाउंस किया है कि अपना जो कोविड वैक्सीन है कोरवैक्स, इसका रेट आठ सौ चालीस से दो सौ पचास कर रहे हैं। ह्यूज डिफरेंस है, जिसमें टैक्स अगर देखेंगे तो एंड यूज़र को ये चार सौ रुपये मिलने वाला है। तो ये इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन आपको मिल सकता है। प्राइवेट वैक्सीनेशन सेंटर में ये अमाउंट है, क्योंकि देखिए अभी डिसीजन लिया गया कि जो बायोलॉजिकल ई लिमिटेड है इसका ये वैक्सीन कोरवैक्स को इमरजेंसी यूज़ अथॉरिटाइजेशन में डाला गया है बच्चों के लिए जो पाँच से बारह साल के वर्ष के होंगे। तो इसी वजह से जो है कंपनी ने फेज़ वन और फेज़ टू में अब इनका जो है इमरजेंसी यूज़ वैक्सीनेशन के थ्रू जो है इसकी जो है अमाउंट को कम किया है, सो that कि मैक्सिमम लोगों को, मैक्सिमम बच्चों को जो है ये वायरस से प्रिवेंट कर सकें, है ना। तो let's see the next question. Recently एक वर्चुअल एड्रेस हुआ सिल्वर जुबली सेलिब्रेशन विद तराई के, तो ये एड्रेस किसने किया, तो वर्चुअल एड्रेस नरेंद्र मोदी जी के द्वारा किया गया। तो प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी ने एड्रेस किया प्रोग्राम जिसमें सिल्वर जुबली सेलिब्रेशन हुआ telecom regulatory authority of India का, वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के थ्रू ये हुआ था, ठीक है। इसमें एक पोस्टल स्टैम्प भी रिलीज़ की गई इस ओकेजन पे, और इस ओकेजन पे जो है फाइव जी टेस्ट बेड जो है इसे भी लॉन्च किया गया, जो कि डेवलप किया गया है मल्टी इंस्टीट्यूट कोलेब्रेशन के साथ, जिसमें आई I T Madras जो है वन ऑफ the major जो है मेंबर है जिसने इसमें इन्वेस्ट किया है या पार्टिसिपेट किया है। तो बाकी अदर इंस्टीट्यूट है I I T Delhi, I I T Hyderabad, I I T Bombay, I I T Kanpur, I S Bangalore, society of applied micro electric engineering जो है, इन सभी ने पार्टिसिपेट किया है। इस प्रोजेक्ट का जो कॉस्ट रहा है दो सौ बीस करोड़ का रहा है, ठीक है। तो इसी को लॉन्च किया गया। इंडिया और कौन सी कंट्री है जिसने हाल फिलहाल में छः मेमोरेंडम और एग्रीमेंट साइन किए हैं? तो अभी प्राइम मिनिस्टर नेपाल विजिट पे थे लुम्बिनी, तो डेफिनेटली वहीं पे जो है एग्रीमेंट साइन हुए हैं। तो छः के छः एग्रीमेंट आपको पता होना चाहिए। पहला मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग जो है Indian council of cultural relation का जो है लुम्बिनी बुद्धिस्ट यूनिवर्सिटी के साथ हुआ है, सो that कि इसमें doctor B R Ambedkar chair of Buddhist study जो है इसको एस्टेब्लिश किया जा सके। पहला ये है। दूसरा लेटर ऑफ एग्रीमेंट जो है काठमांडू यूनिवर्सिटी नेपाल और Indian institute of जो टेक्नोलॉजी है इनके बीच में हुआ, ठीक है, for the joint degree programme at master level, दूसरा ये है। उसके अलावा एक और जो है प्रोग्राम हम कह सकते हैं कि Indian Council of Cultural Relation का जो है सी एन ए एस के साथ हुआ है। और उसके अलावा एक एग्रीमेंट जो है S G S G V N limited जो है इनका नेपाल इलेक्ट्रिसिटी अथॉरिटी के साथ एग्रीमेंट हुआ है for development and implementation of Arun four project. तो ये सब जो है मेमोरेंडम हुआ है, पता होना चाहिए। जापान ने हाल फिलहाल में कितने अमाउंट का लोन जो है साइन किया है यूक्रेन की इकोनॉमी को असिस्ट करने के लिए? तो ये थर्टीन बिलियन येन का है। तो ये जापान ने थर्टीन मिलियन येन यानी कि जो सौ मिलियन डॉलर के हिसाब से जो है लोन एग्रीमेंट यूक्रेन को, ठीक है, असिस्ट करने के लिए दिया है, इकोनॉमिक क्राइसिस जो है जिससे रिड्यूस हो सके, ठीक है। एक तरीके से फोस्टरिंग करने की कोशिश है सो that की जो दिक्कतें यूक्रेन में अब आई हैं रशिया के अटैक के बाद, उस सभी को जो है लाया जा सके। देखिए ये एक तरीके से एड के रूप में भी कहा जा सकता है कि जापान हेल्प करना चाहता है, वैसे इन्होंने मिलिट्री हेल्प इतना नहीं किया है, ठीक है। तो इन्वेजन के बाद जो है ह्यूमैनिटेरियन क्राइसिस हो चुके हैं यूक्रेन में, तो ये सब चीज़ें जो है डेमोक्रेसी को बचाने के लिए ज़रूरी हैं। मिलियन ऑफ यूक्रेनियंस जो है जो कठिनाइयों का सामना कर रहे हैं उसके लिए ज़रूरी है। यू एस कांग्रेस ने कितने सालों में पहली बार एक फर्स्ट पब्लिक हियरिंग रखी है यू एफ ओ पे? तो ये पचास सालों बाद ये जो पब्लिक हियरिंग है यू एफ ओ का, जो अनआइडेंटिफाइड फ्लाइंग ऑब्जेक्ट्स हैं हम कह सकते हैं एलियन टाइप, तो ये पहली बार पचास सालों में U S house of committee के द्वारा ओपन कांग्रेस जो है हियरिंग रखी जा रही है। इसको कौन इनोग्रेट कर रहे हैं? तो हाउस इंटेलिजेंस कमेटी जो है, सब कमेटी है जो कि काउंटर टेररिज्म और काउंटर इंटेलिजेंस और काउंटर प्लोरिफिकेशन में, इनके द्वारा ये जो है रखा जा रहा अनआइडेंटिफाइड एरियल फिनोमिना को चेक करने के लिए। और इस पर डिस्कशन होगा और जिसमें डिस्कशन में बहुत सारे जो है ग्रुप्स पार्टिसिपेट करने वाले हैं, जैसे airborne object identification management group जो है इसमें पार्टिसिपेट करेगा। इसके जो रिप्रेजेंटेटिव हैं वो एंड्रूस कैरासोन हैं जो कि जो है डिस्कशन करेंगे। चलिए देखिए एक और क्वेश्चन, एलिजाबेथ बोन जो है ये first France female prime minister बनी है, है ना। तो आपसे पूछा जा सकता कितने सालों में, है ना, तो आंसर इस क्वेश्चन तीस सालों में। और डेफिनेटली अभी जैसे प्रेसिडेंट अपॉइंट किए गए हैं, फ्रांस के प्रेसिडेंट अपॉइंट दोबारा रीअपॉइंट हुए हैं इलेक्शन के बाद, तो एनुअल मैक्रोन ने जो है अनाउंसमेंट किया है कि जो लेबर मिनिस्टर हैं, ठीक है, एलिजाबेथ बोन, ये न्यू प्राइम मिनिस्टर होंगी, है ना, जो लेजिस्लेटिव इलेक्शन के बाद तीस सालों बाद एक वुमेन को जो है प्राइम मिनिस्टर की जो है जॉब दी गई है। इनकी एज सिक्सटी वन है, first women named as a prime minister since the लास्ट जो है इन्होंने ऑक्यूपाई किया था। क्वेश्चन आपको इन पे मिल सकता है, बस आपको इनका नाम ही याद रखना है। क्विक पॉइंट देखिए, हाल फिलहाल में सिख लीडर जो हैं उन्होंने रिक्वेस्ट करी है एस जयशंकर से कि पाकिस्तान में जो सिख्स हैं उनको सेव किया जाए। अभी आपने दो व्यक्तियों को जो सीरियल किलिंग हुई है, शूट आउट शूट आउट किया गया उसके ऊपर आया था पाकिस्तान का, मैंने बताया भी था। देखिए हाल फिलहाल में रिसेंटली I am F ने लिफ्ट किया है कौन सी करेंसी के वेट एस डी आर बास्केट में, तो स्पेशल ड्राइंग राइट में युआन का जो है चाइना का ये हुआ है कम। तो उसके अलावा जो है कौन सी कंट्री के फॉरेन सेक्रेटरी है जिसने आइडिया दिया है ग्लोबल नाटो का, तो यू के ने आइडिया दिया है। अभी वैसे फिनलैंड और ये सब देश जुड़ रहे हैं और टर्की उसे अपोज कर रहा है। देखिए कल एक सवाल आया था कि फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन किसने दिया, सृष्टि चतुर्वेदी के द्वारा, बिल्कुल सही आंसर आर एच वेटकर इसका आंसर है। और आज का सवाल देखिए, विजय स्तंभ टावर ऑफ विक्ट्री चित्तौड़गढ़ में किसके द्वारा बिल्ड किया गया, इसका आंसर आप जरूर कमेंट बॉक्स में बताएं। दोस्तों सिक्स ए एम पर डेली देखें वीडियो, तभी जाके फायदा होगा। आप रेगुलर टेन मिनट भी देख लेंगे तो आपको डेफिनेटली बहुत ज़्यादा जो है बेनिफिट होने वाला current affairs से। रिपोर्ट एंड विन का ऑप्शन यूटिलाइज करिए, ये अपॉर्चुनिटी मिस मत करना। आज आपको ssc में specially twenty percent discount plus six month extra मिल रहा है आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन में, जो कि एक या दो साल के सब्सक्रिप्शन में आपको मिलेगा। और बहुत सारी ssc अश्योर फैसिलिटी आपको मिल रही है। ssc में ट्वेंटी परसेंट सेव करने को मिले, छः मंथ एक्स्ट्रा मिले, तो ये एक अपॉर्चुनिटी ऐसी है जो बाद में नहीं मिलेगी। इसका लिंक ट्वेंटी परसेंट डिस्काउंट के नाम से मैंने कमेंट बॉक्स पे डाला है, इसको आप ज़रूर देखिएगा, एक्सेस करिएगा, कोड यूज़ करिएगा लाइव अमन, जिससे आपको ये डिस्काउंट मिले टेन की जगह ट्वेंटी परसेंट, और प्राइस हाइक होने से पहले इसे यूटिलाइज़ कर लो, ठीक है। तो आप ssc गोल में इसे ज़रूर यूटिलाइज़ करें, बाकी अन्य किसी भी कोर्स में ये आप लाइव अमन कोड से डिस्काउंट्स ले सकते हैं। बाकी आप सेशन को लाइक करिए, शेयर करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए। Thanks a lot for watching.